हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं अबू धाबी टी टेन में होने वाले पहले मुकाबले की। Maratha Arabians और Northern Warriors के बीच में मुकाबला होने वाला है। दुबई में कई सारे मैचेस हो गए हैं भैया पिछले सीजन से, जब से कोविड ख़त्म हुआ है ना, मतलब जब से कोविड की मतलब लॉकडाउन खुले हैं हर जगह, तो उसके बाद कई सारे मुकाबले हो गए हैं। सबसे पहले आपने डी टेन देखा, मतलब जो दुबई टेन टी टी टेन की सीरीज़ हुई थी, उसके बाद आपने आईपीएल देखा वहाँ पर, फिर आपने वहाँ पर इंटरनेशनल मैचेस देखे जो अफगान अफ़गानिस्तान आयरलैंड के हुए। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो अभी आपके यूएई के भी हुए थे आयरलैंड के ख़िलाफ़, वो मुकाबले आपने देखे। फिर आपने देखा भैया दुबई टी ट्वेंटी जो ड्रीम इलेवन ने ऑर्गेनाइज़ करवाया था, वो आपने देखा। अब आपको यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, अब आ, आ गई है अबू धाबी टी टेन की लीग। तो ये बहुत बढ़िया रहा है अभी तक अबू धाबी के लिए। पोस्ट कोविड के बाद टूर्नामेंट्स बहुत ज़्यादा होस्ट करें इस पिच ने, बहुत ज़्यादा मतलब बढ़िया परफॉर्मेंस। आईपीएल भी आपने वहाँ पर होता हुआ देखा। तो दुबई तो मतलब भैया आजकल बहुत ज़्यादा हॉट टॉपिक चल रहा है। अभी यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर Maratha Arabians और Northern Warriors के बीच में मुकाबला होने वाला है। दोनों ही टीम्स अभी के लिए टूर्नामेंट पहला पहला ही मुकाबला खेल रही हैं। यहाँ पर अगर आप देखो, अभी हम यहाँ पर सारी की सारी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। पहला मुकाबला होने वाला है टूर्नामेंट का तीन बजे लोकल टाइमिंग हिसाब से आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। साढ़े पाँच बजे इंडियन टाइमिंग के हिसाब से आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। सोनी पर आप इस मैच को लाइव देख सकते हो, जियो टीवी पर भी लाइव देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, दो ग्रुप्स में डिवाइडेड है, आठ टीम्स हैं, चार मतलब चौदह दिन में सारे के सारे मुकाबले ख़त्म हो जाएंगे। एक एक दिन में तीन तीन मुकाबले आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर अगर आप देखो तो ग्रुप ए में कई सारी टीम्स हैं, लाइक यहाँ पर हमारे पास बंगाल टाइगर, दिल्ली बुल्स हैं, फिर उसका Northern Warriors, उसके बाद यहाँ पर मराठा वॉरियर्स आपके पास हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूँ, पिछले सीजन में Northern Warriors पाँचवें पायदान पर थे, बट इनका लाइनअप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, इनके पास कई सारे प्लेयर्स भी थे जो आपको बढ़िया परफॉर्म करते हुए दिखेंगे। वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर कभी भी रेन के चांसेस हुए नहीं है। 73 डिग्री आपके पास, 22 डिग्री यहाँ पर टेम्परेचर, 73% यहाँ पर ह्यूमिडिटी है। उसके बाद अगर मैं बात करूं pitch report, Sheikh Zayed stadium में जो अभी तक मुकाबले हुए हैं, बॉलर्स को लिए ज़्यादा फेवर करती है, मतलब बैट्समैन को ज़्यादा फेवर करती है, बॉलर्स को थोड़ा सा कम फेवर करती है। प्लेंटी ऑफ मतलब रन्स यहाँ पर बनते हुए आपको दिख जाएंगे। आपने अगर आपने आईपीएल भी देखा हो, अगर आपने डी ट्वेंटी देखा हो, डी टेन देखा हो, कुछ भी देखा हो, वहाँ पर आपको यहाँ पर रन्स बनते हुए बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से दिखे हैं। पिछले पांच जो टी टेन मुकाबले यहाँ पर हुए हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ, वो हुए थे दुबई टी टेन वाले जो मुकाबले हुए थे। कुछ लोकल मुकाबले भी अभी खेल रहे थे प्लेयर्स, जो दुबई के प्लेयर्स थे वो लोकल मुकाबले टी टेन खेल रहे थे। वहाँ पर भी अगर आप स्कोर की बात करोगे तो 107 बने हैं अभी तक पिछले पाँच टी टेन में। रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग तीन बार चेज करते हुए टीम जीती है, दो बार यहाँ पर हारी है। इंजरी अपडेट, आंद्रे रसल पूरे के पूरे टूर्नामेंट से ही बाहर हो चुके हैं।
उनकी जगह जो आए हैं वो हैं भैया पार्नल। मेन बात यह है पार्नल बढ़िया पिक है, ट्राई कर लेना अगर ये खेलता है, वैसे खेल ही जाएगा। आंद्रे रसल खेल ही नहीं रहा पूरा टूर्नामेंट, चौदह दिन के लिए पूरा का पूरा ही बाहर हो गया। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ stats, वो सबसे ज़्यादा मेन चीज़ है। अब यहाँ पर अगर आप देखो तस्किन अहमद आपके पास हैं, right arm fast bowler, left hand batsman, matches T twenty जो खेले हैं वो 81 ओवर 270 विकेट, यहाँ पर 93 रन्स तो छोड़ ही दो, शायद इनकी बैटिंग ही ना आए नीचे वाले प्लेयर्स की, 103 रन इसने करे हैं। मुख्तार अली, ये भी बांग्लादेश का ही प्लेयर है, right hand batsman, right arm medium fast bowler, matches 70 run जो करे हैं वो 476, एवरेज जो है 19 की है, ओवर 165 और विकेट यहाँ पर 64। लूरी इवान आपके पास है राइट हैंड बैट्समैन, 11 मैचेस में ये जो टी टेन खेले हैं अभी तक इसने, वो मैं कह रहा हूँ क्योंकि टी टेन इसने हर एक सीज़न खेला है। यहाँ पर 11 मैच में 6 इनिंग में 141 रन करे हैं, हाईएस्ट स्कोर 38 का, स्ट्राइक रेट 171 है। 2019 का जो अगर मैं बात करूँ, 8 मैचेस में 4 इनिंग में 76 रन, हाईएस्ट स्कोर 35 और स्ट्राइक रेट 194। यहाँ पर स्ट्राइक रेट मैंने इसीलिए लिखा हुआ है क्योंकि आपको टी टेन में स्ट्राइक रेट ही बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करके देता है। फिर उसके बाद अमजद गुल की अगर मैं बात करूँ, राइट हैंड बैट्समैन आपके लिए, रीसेंट परफॉर्मेंस जो इसकी है ना, डी ट्वेंटी जो हुआ था इनका, वहाँ पर ये परफॉर्मेंस रही थी चार अट्ठारह जीरो आठ तैंतीस एक बारह और थर्टी एट। टूर्नामेंट इतना बढ़िया रहा नहीं था, जब वहाँ पर इतना बढ़िया नहीं रहा था तो मुझे लगता है इतने बढ़िया बॉलर्स के सामने इतना बढ़िया मतलब कुछ कर पाएगा, तो अगर ये खेल भी रहा है आप ड्रॉप कर सकते हो। मोहम्मद हफीज़ आपके पास है, T twenty right hand batsman, right arm off spin bowler, match 108 और रन अगर आप देखोगे 2000 से ऊपर, वह 24 से भी ऊपर हैं, एवरेज 26 की है, ओवर 227, यहाँ पर विकेट 177। फिर उसके बाद मुसद्दिक हुसैन आपके पास है, बांग्लादेश का ये भी player, right hand batsman, right arm off spin bowler. T twenty में अगर आप देखो 84 मैचेस खेले हैं, 1200 रन बनाए हैं, एवरेज 23 किया है, यहाँ पर ओवर 109 करे हैं, विकेट 28। फिर उसके बाद आपके पास सोमपल कम्मी हैं, ये आपको कहाँ नेपाल ओडीडी अगर आपने खेला हो, जो नेपाल ओडीडी अभी चल रहा था वहाँ पर ये खेल रहा था प्लेयर। फिर ये आ गया यहाँ पर दुबई टी टेन खेलने के लिए, तो बीच में इसको ड्रॉप कर दिया गया टीम में से कि ये यहाँ पर आ जाए। ये अगर आप देखो 33 मैचेस में ओवर 100, यहाँ पर विकेट 30 और रन 202। फिर उसके Shoaib Malik right arm right hand batsman, right arm off spin bowler, T ten में 2017 में खेला था ये, पाँच मैचेस में रन जो करे थे वो 191, हाईएस्ट स्कोर 60 का था, एवरेज 63 की थी, स्ट्राइक रेट यहाँ पर 217, इसने ओवर्स नहीं करवाए थे। अब्दुल शकूर आपके पास है, राइट हैंड बैट्समैन, करता है बैटिंग पाँच नंबर पर, जो इनका डी टेन हुआ था ना, जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया कि इनने मतलब दुबई में कितने सारे टूर्नामेंट हुए, वहाँ पर अगर आप देखो 20 22, फिर उसके बाद 20 और 27। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ नंबर पाँच पे आया ई सी एस टी टेन जो हो रहा था वहाँ पर भी इसे भेजा गया, वहाँ पर इसको दो ही मुकाबले खिलाए गए, छब्बीस छब्बीस रन इसने बनाए, वहाँ पर भी नंबर पाँच पे ही खेला है। फिर उसके बाद जो अभी रिसेंट टी ट्वेंटी हुआ है वहाँ पर ये कर रहा था ओपन और वहाँ पर बढ़िया परफॉर्मेंस रही है, पहले मुकाबले में साठ, दूसरे मुकाबले में थर्टी एट।
बीच में थोड़ी सी परफॉर्मेंस ख़राब हो गई थी, फिर उसके बाद 20 से ऊपर रन मारे, फिर उसके बाद पिछले जो इसका आखिरी मुकाबला हुआ था वहाँ पर इसने 14 रन मारे। फिर उसके बाद प्रवीण तांबे आपको यहाँ पर खेलते हुए दिखेंगे। 2018 में आपने देखा भी होगा, आपने सुना भी होगा, क्योंकि न्यूज़ में बहुत ज़्यादा आए थे जब इन्होंने 5 विकेट चटका ली थी एक ही ओवर में, वहाँ पर इसने बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करा था, ये एक ही ओवर में कर दिया था इन्होंने 5 विकेट हॉल। फिर उसके बाद right arm right arm leg spin bowler आपके लिए, राइट हैंड बैट्समैन आपके लिए, 4 मैचेस वहाँ पर खेले थे, सात के सात ओवर करवाए थे, विकेट 8 चटकाई थी, 5 विकेट हॉल एक ही मुकाबले में चटका गए थे। Maroof Merchant is not a good pick. अगर टीम खिलाती है इस प्लेयर को तो ये ध्यान रखना कि भैया जो इसने टी ट्वेंटी टी टेन खेले हैं, 10 मुकाबले खेले हैं, रन 82 हैं, एवरेज 41, विकेट 10। ये रिसेंट परफॉर्मेंस जो टी ट्वेंटी I में ना इसको खिलाया तो जाता था जैसे इस मुकाबले में खिलाया गया, बट इसने विकेट नहीं चटकाई, फिर 3 विकेट चटकाई, फिर इसे खिलाया गया तो एक भी विकेट नहीं चटकाई। इसे इंटरनेशनल क्रिकेट में भी ब्रेक नहीं मिला है, इसने ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करा ही नहीं है। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ बेंच में शहीद शाह आपके पास है, इसको ज़्यादा एक्सपीरियंस है टी टेन खेलने का, अगर आप ट्राई करना चाहते हो इसे कर सकते हो। ईशान मल्होत्रा आपके पास है, ईशान मल्होत्रा इंडियन प्लेयर है, right arm medium fast bowler है, राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट भी चटका जाता है, आईपीएल भी खेल रखा है ये प्लेयर, तो अगर ये खेलता तो हो सके तो आप ट्राई करना अपनी ग्रैंड लीग में। अब अगर मैं Northern Warriors की बात करूं, फेबियन एलन टी टेन छः मैचेस खेले हैं, रन उन्नीस, स्ट्राइक रेट यहाँ पर अगर आप देखो ग्यारह, फिर उसके बाद ओवर पाँच और विकेट छः। टी ट्वेंटी की अगर मैं बात करूं बत्तीस मैचेस में रन जो करें हैं वो करें फोर फोर्टी नाइन, एवरेज जो है टू फोर्टी नाइन ट्वेंटी फोर किया, उसके बाद ओवर सेवेंटी वन, विकेट सत्रह। रियाड एमिरेट की अगर मैं बात करूं, right arm medium fast bowler, right hand batsman, T ten में बारह मैचेस में ओवर तेईस और विकेट ग्यारह। मेन बात यह है रियाड एमिरेट बढ़िया पिक है, वेस्ट इंडीज़ का प्लेयर आपको बढ़िया परफॉर्म करके दे सकता है। अगर आपने खेला हो कैरेबियन टी ट्वेंटी जो हुआ था वहाँ पर भी इतना बढ़िया परफॉर्म करा है, अगर आपने कैरेबियन टी टेन भी खेला हो वहाँ पर भी इतना बढ़िया परफॉर्म करा था। अब अगर आप देखो 2019 में छः मैचेस खेले हैं टी टेन के, ग्यारह ओवर करवाए थे, पाँच विकेट चटकाई थी, बढ़िया परफॉर्मेंस वहाँ पर भी रही थी। ब्रेंडन किंग की अगर मैं बात करूँ, राइट हैंड बैट्समैन 52 मैचेस में रन यहाँ पर एक हज़ार, एवरेज जो है पच्चीस की है। Nicholas Nicholas Pooran right hand batsman आपके लिए सत्रह मैचेस में इनिंग चौदह, फिर उसके बाद रन यहाँ पर फोर फोर ट्वेंटी टू, उसके बाद हाईएस्ट स्कोर वन फिफ्टी थ्री। यहाँ पर अगर आप देखो एवरेज जो रही है बहुत बढ़िया, फिफ्टी सेवन की एवरेज, स्ट्राइक रेट टू फोर्टी वन, दो हज़ार उन्नीस में तीन मैचेस में रन यहाँ पर सतहत्तर। फिर उसके बाद अगर आप देखो आपके पास हाईएस्ट स्कोर दो हज़ार उन्नीस में फिफ्टी सिक्स का रहा था, एवरेज जो है थर्टी एट के, स्ट्राइक रेट दो सौ तेईस। फिर उसके बाद आर पॉवल आपके पास है, right arm medium fast bowler, right hand batsman, T ten दो हज़ार अट्ठारह में जो इसने खेला था आठ मैचेस में रन एक सौ सतहत्तर, हाईएस्ट स्कोर अस्सी का है, फिर उसके बाद एवरेज जो है वो फिफ्टी नाइन की है, स्ट्राइक रेट दो दो छः। Wahab Riaz left arm fast bowler, टी टेन में तेरह मैचेस में रन उन्नीस हैं, फिर उसके बाद ओवर छब्बीस और विकेट सात। ना इसने बॉलिंग में कुछ ज़्यादा बढ़िया करा है ना ही बैटिंग में। वैसे अगर आप देखो टी टेन टूर्नामेंट इसके लिए बना ही नहीं है, बढ़िया इसने परफॉर्म ही नहीं करा है। वार्ना पार्नल की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर left arm medium fast bowler, left hand batsman, छः मैचेस में रन जो करें हैं वो 59 ओवर 10 विकेट चार। जुनैद सिद्दीकी अगर आप देखो ये अफगानिस्तान का प्लेयर है, right hand batsman, right arm medium fast bowler. Recent performance की भी अगर आप बात करोगे, सबसे पहले टी ट्वेंटी की अगर हम बात करें, आठ मैचेस में छः मैचेस, आठ मैचेस में छः इनिंग है, ये मैच नहीं है छः इनिंग है। ओवर अगर आप देखो छब्बीस करवाए हैं, विकेट सात। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ रिसेंट परफॉर्मेंस जो इसकी रही थी यहाँ पर टी ट्वेंटी में, जो अभी डी टी ट्वेंटी हुआ था जो अभी दिसंबर में ख़त्म हुआ, दो विकेट यहाँ पर, दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर दो विकेट। तो ये मान के चलो इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं, क्योंकि स्टार्टिंग के मैचेस में इसने ज़्यादा कुछ बढ़िया करा नहीं, पर पांच मैचेस टी टेन जो खेले हैं उसमें ओवर सात पॉइंट दो, विकेट दो, तो वहाँ पर भी इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है। लैंडन सिमल्स आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, right arm medium fast bowler, right hand batsman. T ten में तेरह मैचेस में रन जो करें वो करें टू नाइन्टी थ्री, हाईएस्ट स्कोर एक सौ अट्ठारह का है, एवरेज छब्बीस की है, स्ट्राइक रेट वन सिक्सटी थ्री है। दो हज़ार उन्नीस में तीन मैचेस खेले हैं, उसमें रन एक सौ सात करें, हाईएस्ट स्कोर सत्तर का है, एवरेज पैंतीस की है और स्ट्राइक रेट वन सिक्सटी सेवन। धनंजय लक्षण आपके लिए है, right arm medium fast bowler, right hand batsman आपके लिए। टी ट्वेंटी की अगर मैं बात करूं तेईस मैचेस में ओवर अगर आप देखो तो भैया तैंतीस, फिर विकेट तेरह और रन अगर आप देखो तो वन नाइन्टी फाइव। एक बढ़िया परफॉर्मेंस इसकी रही है टी ट्वेंटी में। और अगर आपने देखा हो श्रीलंका टी ट्वेंटी जो हुआ था वहाँ पर भी इतना बढ़िया परफॉर्म करा है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ कि ओटली आपके पास है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन, मैच तीन, रन अगर आप देखो चालीस। उसके बाद अगर मैं बात करूँ अंश टंडन आपके पास है, अंश टंडन आपके पास है। अगर आप देखो टी टेन दो हज़ार उन्नीस में जो इसने खेला है वो मैच एक रन एक, मैच तीन रन एक, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं। बट डी टेन जो इसने खेला था उसमें छः मैचेस करे हैं, रन अगर आप देखो फोर्टी फाइव, एवरेज पंद्रह की है, स्ट्राइक रेट एक सौ पच्चीस। टी ट्वेंटी जो इसने खेले हैं वो बारह मैचेस खेले हैं, रन वन ट्वेंटी नाइन, एवरेज फोर्टीन की है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ जो रिसेंट परफॉर्मेंस रही है यहाँ पर टी ट्वेंटी में जो अभी अभी ख़त्म हुआ है, अगर आप देखो छत्तीस रन यहाँ पर, बाईस रन यहाँ पर, तो वैसे ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस इसकी रही नहीं है। महेश आपके पास है, महेश जो है श्रीलंका का प्लेयर है, नौ मैचेस में ओवर तैंतीस और विकेट सात, इतना बढ़िया प्लेयर मुझे लगा नहीं। सुजीत आपके पास है, सुजीत परांथी, तीन मैचेस में रन यहाँ पर छब्बीस, ओवर पच्चीस और विकेट चार। यहाँ पर अगर आप देखो सुजीत परांथी आपके लिए बिल्कुल ही नया प्लेयर होगा। अरे खेलता है ना, आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में करना मत। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। फाइनल अपडेट आपको telegram पर ही मिलेगा। मेरे हिसाब से बैट्समैन को अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा सेफ रहने वाला है, क्योंकि टूर्नामेंट ये बैट्समैन का होता है।
एन एन पूरन और एल इवान दोनों प्लेयर्स बढ़िया हैं। दूसरी बात ये कि ये पिच जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, बॉल बैट्समैन के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया पिच है। डब्ल्यू मोहम्मद, अब ये डब्ल्यू मोहम्मद खेल रहा है। डब्ल्यू मोहम्मद की अगर मैं बात करूँ, अगर ये बैटिंग करता है तो एक बहुत बढ़िया पिक आपके लिए। क्यों? क्योंकि जो डी टेन हुआ था वहाँ पर ये बहुत बढ़िया परफॉर्म कर कर आया है। सिर्फ और सिर्फ एक आखिरी मुकाबला है जहाँ पर ये फ्लॉप हुआ था और हर जगह इतना बढ़िया परफॉर्म कर रहा था, तो आप ट्राई कर सकते हो इसे। आर प्रवल आपके पास है, आर प्रवल अगर खेलता है तो एक बढ़िया पिक, बट अभी के लिए मैं सोच रहा हूँ कि ब्रैंडन किंग, फिर उसके डब्ल्यू मोहम्मद तक जाऊंगा, आर पवल को मैं लूँगा नहीं। जे अहमदी अफगानिस्तान का प्लेयर है, इतना बढ़िया शायद परफॉर्म ना कर पाए। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं, हफीज़ आपके पास है यहाँ पर, मोहम्मद हुसैन को आप ड्रॉप कर सकते हो। फैबियन एलन आपके पास एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा क्योंकि आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करवा कर दे देगा। यहाँ पर अगर आप देखो निकोलस पूरन और लूरी वान आपके पास रहेगा। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ, वहाब विरियास को ज़्यादा प्लेयर ज़्यादा प्लेयर्स ने रख रखा है, बट मेरे हिसाब से आपके लिए जो ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन आएंगे वहाब विरियास को आप ड्रॉप कर सकते हो। प्रवीण तांबे आपके पास है, एम आर एमिरेट आपके पास है, डब्ल्यू पार्नल को आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि थोड़ा सा स्लो बॉलर है। यहाँ पर अगर मैं वहाब विरियास की बात करूँ तो ये ना इतनी बढ़िया बॉलिंग करता नहीं है यहाँ पर, मतलब टी टेन में इतना बढ़िया इसका टूर्नामेंट रहा नहीं है, तो ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। अगर आप ड्रॉप भी करना चाहते हो आप ड्रॉप भी कर सकते हो। आप ये कर सकते हो फैबियन एलन की जगह एम हुसैन को ले सकते हो, छः पाँच का रेशो बन जाएगा, सात चार का बन रहा है अभी के लिए। अभी के लिए एन डब्ल्यू के प्लेयर्स बहुत ज़्यादा हैं जिनके मतलब बहुत बड़े बड़े नाम हैं एल एन डब्ल्यू के पास इस बार, तो इस वजह से इसका सात चार का रेशो ही बनेगा। अभी यहाँ पर हम अगर आप देखो तो यही शायद मेरी फाइनल टीम होने वाली है, बट जो मैं टीम आपके लेकर आया हूँ उसकी हम बात कर लेते हैं। कैप्टनसी जो मैंने यहाँ पर दे रखी है वो दे रखी है लैंडन सिमल्स को vice captaincy Mohammad Hafeez, Fabian Allen आपके पास है, उसका लूरी वन, ए शकूर, और यहाँ पर अगर आप देखो निकोलस पूरन। आप चेंज कर लेना, ए शकूर को ड्रॉप कर सकते हो, बट अभी के लिए स्मॉल ग्रैंड लीग की टीम है। आर पवल आपके पास है, प्रवीण तांबे, आर एमिरेट और उसके बाद वहाब विरियास। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाए। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, captaincy Nicholas Pooran, vice captaincy यहाँ पर शोएब मलिक, फिर उसके लूरी इवान आपके पास है, आर पवल आपके पास हैं, फिर उसके बाद लैंडन सिमल्स आपके पास हैं, ब्रेंडन किंग आपके पास हैं, मोहम्मद हफीज़, एम हुसैन, फिर उसके बाद अगर आप देखो प्रवीण तांबे, जे सिद्दीकी और उसके बाद डब्ल्यू पार्नल। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट telegram पे मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।